नमस्कार दोस्तों, मैं चैनल का होस्ट धर्मेंद्र आप सभी आंगनवाड़ी माताओं बहनों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ इस चैनल में। तो दोस्तों आपको पता है कि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है रोजाना आंगनवाड़ी की लेटेस्ट खबर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आंगनवाड़ी कर्मचारियों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि सरकार ने यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने अब 2019 के अवकाश घोषित कर दिए। इन आंगनवाड़ी कर्मचारियों को मिलने वाले अवकाश की पूरी डिटेल आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो आप देख सकते हो कि वीडियो के थंबनेल में कि सुप्रीम कोर्ट का आदेश हुआ जारी, अब साल में इतनी मिलेगी छुट्टियां, 2019 के अवकाश घोषित, यानी कि दीपावली, ईद, रक्षाबंधन आदि अनेक प्रकार के अवकाश है जो सरकारी कर्मचारियों को दिए जाते हैं, वो सभी अवकाश इन आंगनवाड़ी कर्मचारियों को दिए जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना कोई टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जान लीजिए पूरी डिटेल और इन आंगनवाड़ियों को मिलने वाले अवकाश के बारे में पूरी जानकारी। ये दोस्तों न्यूज़ आप देख सकते हो 5 अप्रैल 2019 की है। साल के 300 दिन आंगनवाड़ी केंद्रों को होगा संचालन, यानी कि दोस्तों एक साल में 365 दिन होते हैं, इनमें से 300 दिन आंगनवाड़ी कर्मचारी आंगनवाड़ी केंद्रों का करेंगे संचालन। रविवार छोड़कर 13 अन्य मिलेगी छुट्टियां, यानी कि दोस्तों साप्ताहिक रविवार होते हैं, उनके अलावा अब इनको साल में 13 अन्य प्रकार की छुट्टियां दी जाएंगी, जैसे दीपावली, ईद आदि अनेक प्रकार की छुट्टियां आती है, वो इन कर्मचारियों को दी जाएंगी। ये दोस्तों न्यूज़ मध्य प्रदेश से है। जिले के 1133 आंगनवाड़ी केंद्रों में अब मनमाने ढंग से अवकाश तथा पोषण आहार की आपूर्ति नहीं बंद की जाएंगी। नौनिहालों की बौद्धिक विकास पाठशाला के रूप में संचालित आंगनवाड़ी केंद्रों के संचालन में अब सुप्रीम कोर्ट के आदेश दिशा निर्देशों में कलेक्टर चंद्रमोहन ठाकुर ने साल के 365 दिनों में 300 दिन अनिवार्य रूप से संचालित करने के निर्देश दिए हैं। साथ ही कलेक्टर ने बताया कि साल के 52 साप्ताहिक रविवारों के अतिरिक्त 13 अन्य अवकाशों के अलावा अन्य अवकाशों पर रोक भी लगा दी गई है। यानी कि दोस्तों अब उनको 2018 की तुलना में 2019 में इनको कम अवकाश दिए जाएंगे, 13 ही अवकाश इन आंगनवाड़ी कर्मचारियों को दिए जाएंगे रविवार के अलावा। कलेक्टर ने अनुसार आंगनवाड़ी केंद्रों का संचालन सर्वोच्च न्यायालय के दिशा निर्देश अनुसार एक वर्ष में 300 दिन आंगनवाड़ी केंद्र के हितग्राहियों को पोषण आहार सेवा देना अनिवार्य किया गया है। इसमें एक वर्ष के 365 दिनों में 52 रविवार के अतिरिक्त शेष 13 दिवस का स्थानीय परिस्थितियों के अनुसार वर्ष 2019 के लिए घोषित किए गए ये प्रमुख अवकाश। इनमें जिले में स्थानीय अवकाश 12 फरवरी मंगलवार मां नर्मदा जन्मोत्सव, 4 मार्च रवि सोमवार महाशिवरात्रि व्रत, 22 मार्च शुक्रवार भाई दूज और होली उत्सव, 17 अप्रैल बुधवार महावीर जयंती, 7 मई मंगलवार अक्षय तृतीया, 1 अगस्त गुरुवार हरियाली अमावस और 9 अगस्त शुक्रवार विश्व आदिवासी दिवस, 23 अगस्त शुक्रवार कृष्ण जन्माष्टमी और 10 दिसंबर मंगलवार मुहर्रम यानी कि ताजिया की छुट्टी रहेगी और 8 अक्टूबर मंगलवार को विजयदशमी, 28 अक्टूबर सोमवार को गोवर्धन पूजा और 12 नवंबर मंगलवार गुरु नानक देव जयंती और 25 दिसंबर क्रिसमस डे के अवकाश इन आंगनवाड़ी कर्मचारियों को दिए जाएंगे। तो दोस्तों ये जो मैंने अवकाश बताया है ये अवकाश है रविवार के अलावा ये 13 अवकाश है जो इन आंगनवाड़ी कर्मचारियों को दिए जाएंगे एक साल में।
शेष 300 दिवस आंगनवाड़ी केंद्रों का नियमित संचालन करते हुए विभागीय गतिविधियों का संचालन एवं पात्र हितग्राहियों को सेवाएं प्रदान किया जाएगा। गर्मी में आंगनवाड़ी केंद्रों का संचालन आठ बजे से कलेक्टर ने गर्मी के तेवर को देखते हुए बच्चों को गर्मी से बचाव के लिए आंगनवाड़ी केंद्रों के संचालन में समय परिवर्तन किया है। आदेश के अनुसार स्थानीय परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए अनूपपुर जिले अंतर्गत संचालित समस्त आंगनवाड़ी केंद्र एवं मिनी आंगनवाड़ी केंद्र संचालन का समय सुबह आठ से बारह बजे तक नियत किया गया है, जिसमें बच्चों को आंगनवाड़ी केंद्र में उपस्थित रहने का समय आठ से बारह बजे तक रहेगा एवं दो घंटे आंगनवाड़ी कार्यकर्ता केंद्र पर रिकॉर्ड साधारण का कार्य संपादन करेंगी। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि आंगनवाड़ी कर्मचारियों को 2019 के तो अवकाश मिली गई हैं, साथ ही इनके आंगनवाड़ी केंद्रों के समय में भी परिवर्तन हुआ है, यानी कि सुबह आठ बजे से बारह बजे तक तो आंगनवाड़ी में बच्चे आएंगे और इसके बाद पिछले दो घंटे यानी कि बारह बजे से दो बजे तक आंगनवाड़ी कार्यकर्ता सहायिका केंद्र का रिकॉर्ड संधारण का कार्य संपादन करने के बाद ही घर जा सकेंगी। तो दोस्तों ये दोस्तों ये न्यूज़ देख सकते हो कि आंगनवाड़ी कर्मचारियों के जो एक साल में अवकाश दिए जाते हैं उसकी पूरी डिटेल आप देख सकते हो इस वीडियो के माध्यम से आपको मिली होगी। और आपको मैं एक और न्यूज़ बता दूँ, वो न्यूज़ आप देख सकते हो राजस्थान से है कि आंगनवाड़ी में सामान्य अवकाश के अलावा तेरह दिन रहेगी छुट्टियां। ये भी दोस्तों न्यूज़ आप देख सकते हो। महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के दिशा निर्देशानुसार वर्ष 2019 में आंगनवाड़ी केंद्रों के लिए सामान्य अवकाश के अलावा तेरह अवकाश घोषित किए गए हैं, जिसके अनुसार 19 फरवरी संत रविदास जयंती, 4 मार्च महाशिवरात्रि, 21 मार्च होली, 6 अप्रैल गुड़ पड़वा चैतीदास और 17 अप्रैल को महावीर जयंती, 19 अप्रैल को गुड फ्राइडे, 7 मई को परशुराम जयंती, 5 जून को ईद, 12 अगस्त को ईद और ईद है और 23 अगस्त को जन्माष्टमी, 8 अक्टूबर को विजयदशमी, 12 नवंबर को गुरु नानक जयंती एवं 25 दिसंबर को क्रिसमस डे का अवकाश इन आंगनवाड़ी कर्मचारियों को दिया जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि आपको पूरी डिटेल इस वीडियो के माध्यम से मिल गई है कि एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, सो इसमें से 300 दिन तो आंगनवाड़ी केंद्र का होगा संचालन और बाकी के दिनों इन आंगनवाड़ी कर्मचारियों को दी जाएंगे छुट्टियां। यानी कि दोस्तों साप्ताहिक रविवार के छोड़कर तेरह अन्य प्रकार की छुट्टियां इन आंगनवाड़ी कर्मचारियों को दी जाएंगी। तो अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने आंगनवाड़ी कर्मचारियों के साथ भी शेयर कीजिए, जिससे कि उनको भी पता चल सके कि 2019 के अवकाश घोषित हो चुके हैं और उनको कितनी छुट्टियां मिलेगी। रविवार को छोड़कर साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, इसके अलावा उनको कितनी छुट्टियां मिलेगी इसकी पूरी डिटेल आपको इस वीडियो के माध्यम से उनको भी मिल सकती है। और अंत में दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आपने अपना कीमती टाइम निकाला। भगवान करे आपका दिन बहुत ही बहुत शुभ हो और इसी तरह से आगे की और आंगनवाड़ी से संबंधित लेटेस्ट खबरों की अपडेट पाने के लिए प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही जो बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे द्वारा भेजी गई कोई भी आंगनवाड़ी से जुड़ी लेटेस्ट खबर की अपडेट एक नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहेंगी। और अंत में दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो हमारे वीडियो को देखने के लिए आपने अपना कीमती टाइम निकाला। भगवान करे आपका दिन बहुत ही बहुत शुभ हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for you watching my video.